हलो दोस्तों, वन वर्ड में आपका स्वागत है, मेरा नाम बैबो है और आज का हमारा वर्ड आफ तटे है, इंपोटेंट, तो आईए, सबसे पहले हम सीखते हैं, इस वर्ड को प्रिनाउंस कैसे करना है, तो हम बोलेंगे, इंपोटेंट, मेरे साथ रिपीट करिए, इंपो इंपोटेंट नहीं बोलना है, हमको क्या बोलना है, इंपोटेंट, इंपोटेंट का हिंदी में मतलब होता है, असहाय, या फिर नपुनसक, नामर्द, तो ऐसी कोई परिस्तिती आती है, जब आप उस परिस्तिती को बदलना चाहते हो, या उसमें कुछ सुधार करना चाहत तो लेकिन आप ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि वो आपके बस के बहर होती है तो उसको हम बोलते है IMPOTENT IMPOTENT का मतलब नपुन सक भी होता है तो ऐसा आदमी जो सेक्स नहीं कर सकता उसको भी हम बोलते है IMPOTENT तो चलिए अब हम एक्जामपल लेते हैं और समझते हैं स्वर्ड को सेंटेंस में कैसे उसका सकते हैं तो हम बोलेंगे IMPOTENT when her child is ill इसका हिंदी में मतलब हुआ वह बहुत असहाय महसूस करती है जब उसका बच्चा बीमार हो जाता है अब हम दूसरा एक्जामपल लेते हैं If a man is IMPOTENT, he is unable to have children इसका मतलब हुआ अगर आत्मी नपुन सक है तो उसके बच्चे नहीं हो सकते तो यहां आपने देखा IMPOTENT word का sentence में कैसे यूज करना है तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपकी वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और हमारे चैनल One Word को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू